दोस्तों, त्योहारों का मौसम शुरू हो चुका है तो ऐसे में मिठाइयाँ तो बनती रहेंगी। तो आज हम बिना गैस जलाए बनाएँगे ये स्वादिष्ट मिठाई। आप वीडियो में देख सकते हैं कि ये कितनी टेस्टी दिख रही है और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो मिठाई बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सौ ग्राम पनीर लिया है। आप पनीर की क्वान्टिटी को बढ़ा या घटा भी सकते हैं। अब पनीर को अच्छे से ग्रेट कर लेना है इस तरह से, जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, ये मिठाई बनने के बाद बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और ये बिना गैस जलाए बनेगी तो इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो इस तरह से हम पनीर को अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। दोस्तों, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। तो सारे पनीर को अच्छे से हमें ग्रेट कर लेना है, इसमें लम्स बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। तो पनीर को मैंने ग्रेट कर लिया है और अब हम एक बड़ा बाउल लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे एक कप नारियल बुरादा, एक कप मिल्क पाउडर और एक कप पिसी हुई चीनी और अब हम इसमें ग्रेट किए हुए सारे पनीर को डाल देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर। अब सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और मिक्स करते हुए इसे हम अच्छे से बाइंड कर लेंगे। और बाइंड करने के लिए इसमें ना तो हम दूध का यूज़ करेंगे और ना ही हम पानी का यूज़ करेंगे। अच्छे से इसे इसी तरह से मिक्स करते हुए इसे हम, इसका हम डो बनाकर तैयार कर लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, बिल्कुल ऐसा ही डो बनाकर हमें तैयार करना है। तो परफेक्ट डो बनकर तैयार है। अब हम थोड़ा सा डो लेंगे और हल्के हल्के हाथों से इस तरह से प्रेस करते हुए इसका हम इस तरह से लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं, ना तो मैंने इसमें पानी का यूज़ किया है और ना ही दूध का यूज़ किया है। बस हाथों को हल्का हल्का घुमाते हुए और इसका हम लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं। और इसी तरह से हम सारे लड्डू को बनाकर तैयार कर लेंगे। बस हल्का हल्का प्रेस करना है इस तरह से हाथों को और राउंड राउंड घुमाते हुए इसका हमें लड्डू बनाकर तैयार कर लेना है। दोस्तों, ये लड्डू खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और आप इसे एक बार मेरे तरीके से बना कर देखिएगा, आपको ये रेसिपी बहुत आसान लगेगी। ये रेसिपी तो आसान है ही क्योंकि मैंने इसे बिना गैस जलाए हुए बनाया है तो ये आसान रेसिपी तो है ही। आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और अब हम ऊपर से गार्निशिंग के लिए ऊपर से थोड़ा सा ग्रीन पिस्ता इस तरह से डाल देंगे सारे लड्डू के ऊपर तो ये और भी ज़्यादा खूबसूरत दिखेगा। तो टेस्टी टेस्टी लड्डू बनकर तैयार है मिनटों में। आपने देखा ना इसे बनाना कितना आसान है और मैं आपको इसे तोड़ कर दिखाती हूँ कि ये कितनी सॉफ्ट बनी है। देख सकते हैं आप वीडियो में कितनी सॉफ्ट है। तो आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर रेसिपी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। जल्दी मिला नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए।